इसराइल और हमास के बीच जारी जंग अब नितन्याहों के लिए एक बड़ा चिंता का विशे बन गया है क्योंकि जिस तेजी से इसराइल हमास को नुकसान पहुचा रहा है उसी तेजी से उसके प्रतिरोधी गुट इसराइली इलाकों को दहला कर फिर से इसराइली बलो को उसी जगह पर खड़ा कर देते हैं इसराइली बलो के लिए सबसे बड़ा चैलेंज हिजबुला बना हुआ है जो लगातार अपने हमलों से उत्तरी इसराइल में तबाही फैला रहा है हिजबुला ने अपने घातक हमलों से इसराइल को इतना जादा नुकसान पहुचाया ह कि उसकी कमर तूट गई है ऐसा नहीं है कि हिजबुला के हमलों से इसराइल शान्त है आइडियाज भी जम कर हिजबुला पर हमलावर है लेकिन इतना होने के बावजूद भी हिजबुला जंग के मैदान में डटा हुआ है और हर रोज इसराइल पर मिसाइल रॉकेट और ड है इसके साथ हिजबुला ने जबल नधार में आयोएफ पर रॉकेट से सीधा हमला किया और इससे पहले बारम फॉरेस्ट में आयोएफ के गुट को भी निशाना बनाया यही नहीं हिजबुला ने कबजेवाले लिबनान के शेबा फार्म में जबदीन साइट को रॉकेट स निशाना बना कर सीधे हमला किया और प्रतिरोध ने कबजेवाले लिबनान के कफार चौबा हिल्स में राम्था साइट को रॉकेट से निशाना बनाया सामने आया है जिसमें देखा जा सकता है कि इसराइली ड्रोन एडियाशे शहर और उसके आसपास के इलाकों में कैसे घातक विस्पोटक बरसा रहा है जिससे इलाके में आग लग जाती है और तबाही का मनजर दिखता है इसके साथ ही इसराइली हमलों में दक्षरी लिबनान क कई गाउं पर तोप के गोले, फॉस्फोरस बम और मशीन गन से गोली बारी भीगी गई जिसमें तोप खाने की गोला बारी कफार किला और एता अल शाप के शहरों के बाहरी इलाकों तक नुकसान पहुंचाया है लेकिन इतना सब होने के बाद भी हिजबुल्ला के हमलों मे कमी नहीं आई हिजबुल्ला जंगी मैदान में उसी जजबे के साथ इसराइली बलों और इलाकों पर हमले करना जारी रख रहा है इसी कड़ी में इसराइली सैने संचालन प्रभाग के पूरु प्रमुक रिटार्ड मेजर जनरल इसराइल जीव ने हिजबुल्ला की में एक कमजोर प्रतिद्वन्दी है लेकिन इजबुल्ला ने हार नहीं मानी है और इसकी सबसे बड़ी उपलब्दी है कि इसने इसराइल को एक साल में मानू अपंग कर दिया है इसके साथ ही जीव ने कहा कि इसराइल अभी भी इरान के खत्रे से बाहर नहीं आया है जीव इसने इस युद्ध को लेकर समझोते की बात भी कहे और सुझाव दिया कि इस युद्ध को समझोते के तहत ही रोका जा सकता है समझोते से ही गाजा में और इसराइल में शान्ती लाई जा सकती है